Hello everyone and welcome back to TCF Prateek Malik channel. हमने अभी तक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की कुछ सीरीज़ डिस्कस करी है, साथ ही साथ हमने उसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करे हैं। बट कुछ चैप्टर ऐसे हैं जिन्हें आपको अलग से अच्छे से पढ़ना ज़रूरी है। अगर हम क्वेश्चंस करते हैं और उसके साथ कॉन्सेप्ट को समझ लें, आपको इतना क्लियर नहीं होगा जब तक आप पूरा चैप्टर अच्छे से नहीं देखेंगे। तो लाइट चैप्टर की ऑलरेडी सिक्स और सेवन्थ की जो वीडियोस हैं मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, आप वहाँ जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये सेवन्थ क्लास का ही चैप्टर है लाइट, इसका पार्ट वन जिसमें हमने मिरर, कॉन्वेक्स, कॉन्केव और प्लेन मिरर के बारे में ऑलरेडी कवर कर लिया है। अब हम इस वाली वीडियो के अंदर लेंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को अगर आप देख रहे हैं तो उससे पहले आप पुरानी वाली वीडियोस देख लीजिए, ताकि आपको वो कॉन्सेप्ट, लाइट का जितना भी कॉन्सेप्ट है, पिन होल कैमरे का कॉन्सेप्ट है, रिफ्लेक्शन है, शेडो कैसे फॉर्म होती है, है ना, ये सारे कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएं। तो आप वो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज हम लेंस के बारे में देखते हैं। लेंस के बारे में पढ़ाने से पहले एक चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगी। देखिए, एक टर्म है, जैसे एक है मिरर, ये मैं पुरानी वीडियोस में ही बता चुकी हूँ। मिरर वो होता है जिसमें एक सरफेस तो पेंटेड है और एक सरफेस से परावर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। जब बात आती है लेंस की, तो लेंस वो है जिसके दोनों सरफेस से रिफ्लेक्शन हो सकता है, दोनों सरफेस से रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। अब अगर हम देखें तो लेंस जो है वो दो टाइप के लेंस हैं। हमें जो दो टाइप के लेंस पढ़ना है, एक है कॉन्केव लेंस, कॉन्केव लेंस यानी कि अवतल लेंस, और एक है कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल लेंस, ठीक है। इसे आ, करने से पहले आप एक चीज़ देखेंगे, कॉन्केव लेंस जो होता है वो कुछ ऐसा दिखता है, इस तरीके का। मिडल से कॉन्केव लेंस यानी कि अवतल लेंस जो होता है वो पतला होता है, थिन होता है बीच में से। और अगर कॉन्वेक्स लेंस की बात करें तो कॉन्वेक्स लेंस बीच में से किस तरीके का होता है, थिक होता है यानी कि मोटा। कॉन्केव कॉन्वेक्स लेंस कुछ ऐसा दिखता है यानी उत्तल लेंस, ठीक है, यानी कि बीच में से कैसा होगा, थिक होगा। हमने दोनों चीज़ें देख ली। जितना मैं समझा रही हूँ पहले आप उसे समझते चलिए, फिर हम NCERT में से पॉइंट वाइज रीड कर लेंगे। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं बचेगी जो आपका रह जाए इस चैप्टर में से। अगर आप ढंग से वीडियो को देख लेते हैं ना लाइट चैप्टर की, तो सारे कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे। तो अभी हमने क्या क्या चीज़ें देखी, मैंने लेंस और मिरर के अंदर आपको फ़र्क बताया और बताया कि कॉन्केव लेंस इस तरीके का दिखता है और कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल लेंस कुछ इस तरीके का दिखता है। अब एक चीज़ है जो अगर मैं बात करूं पहला कॉन्वेक्स लेंस की, अगर मैं बात करूं कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल, उत्तल लेंस की अगर मैं बात करूं तो कॉन्वेक्स लेंस जो होता है, जितनी भी रेज इसके ऊपर गिरती है, लाइट की जितनी भी रेज इसके ऊपर गिरती हैं, उन्हें एक जगह पे, एक जगह पे मर्ज कर देता है, यानी कि एक जगह पे कन्वर्ज कर देगा या मर्ज कर देगा, एक जगह पे मिल जाएंगी आके। यानी कि कॉन्वेक्स लेंस क्या कर रहा है, उसके ऊपर जितनी भी प्रकाश की किरणें, जितनी भी लाइट रेज आके गिरेंगी उन्हें एक पॉइंट पे कन्वर्ज कर देगा, मिला देगा। उल्टा क्या, उल्टा काम किसका होता है? उल्टा काम होता है कॉनकेव का। कॉनकेव क्या करता है, कॉनकेव लेंस एक ऐसा लेंस है, अवतल लेंस, जो सारी रेज उसके ऊपर जो आई लाइट रे उन्हें अलग-अलग दिशा के अंदर डाइवर्ज कर देगा, यानी कि एक पॉइंट पे नहीं करेगा, अलग-अलग दिशा में आ, मतलब फैला देगा, सिंपल। ठीक है, ये दोनों चीज़ें आपको समझ में। अब इससे क्या होता है, क्या है वो हम यहाँ पे देखिए समझेंगे। तो हम पहले लेंस के बारे में अगर देखें तो लेंस का टॉपिक यहाँ से स्टार्ट होता है। ये सब पुरानी वीडियो में हम कवर कर चुके हैं। अब लेंस देखेंगे। देखिए हमने मैग्नीफाइंग ग्लास देखा होगा जिससे हाथ देखते हैं, है ना, पंडित लोग हमारा जो हाथ देखते हैं वो भी एक तरीके का क्या है, लेंस है, मैग्नीफाइंग ग्लास के थ्रू देखते हैं। ठीक है, मैग्नीफाइंग ग्लास एक तरीके का लेंस ही है। देखिए ये चीज़ यहाँ पे भी इधर लिखी है, देखिए magnifying glass is actually a type of lens. अब क्वेश्चन क्या बनेगा CTET में, CTET में वो क्वेश्चन पूछेंगे कि ये कौन सा वाला लेंस है, तो ये कॉन्वेक्स है। कॉन्वेक्स क्यों? क्योंकि ये क्या करेगा, बहुत बारीकी से मैग्नीफाई कर देगा। इमेज इसमें कैसी बनेगी, मैग्नीफाइड इमेज बनेगी। तो कॉन्वेक्स लेंस की ये प्रॉपर्टी होती है कि इमेज उसमें कैसी बनती है, मैग्नीफाइड, बड़ी बन के दिखाती है। तो अगर पंडित हमारा हाथ देखेंगे तो उसे छोटी छोटी रेखा बड़ी दिखेगी, सिंपल सी चीज़ में समझाने वाली। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। कॉन्वेक्स लेंस कहाँ पे होता है, मैग्नीफाइंग ग्लास के अंदर कॉन्वेक्स लेंस होता है। साथ ही साथ जब हम बच्चे थे तो आपने भी एक एक्टिविटी करी होगी। देखिए कॉन्वेक्स लेंस जो है, अगर आप कभी मैग्नीफाइंग ग्लास मान लीजिए, मैग्नीफाइंग ग्लास से आपने कभी ये वाला काम किया होगा, जो मैग्नीफाइंग ग्लास रहता है, अगर आप उसे एक पेपर पे, एक पेपर पे उसको एक जगह सूरज की रोशनी को उस पे कंसंट्रेट करेंगे तो वो पेपर जलने लगेगा। क्यों? क्योंकि सारी लाइट रेज जो सूरज की जितनी भी किरणें हैं वो एक जगह पे आके जब मिलेंगी तो हीटअप कर देंगी। इसीलिए जब सारी लाइट रेज एक जगह पे कन्वर्ज होंगी तो वो पेपर जलने लगेगा। ठीक है, इसीलिए कहते हैं कि मैग्नीफाइंग ग्लास को कभी भी एक जगह कन्वर्ज करके मतलब नहीं वो करना चाहिए पेपर पे। ठीक है, अब यहाँ पे आप ये देखेंगे, एक चीज़ मैंने शुरू में ही समझा दी, इस चीज़ को पॉइंट को नोट कर लीजिए कि जो कॉन्वेक्स लेंस है, कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल लेंस, हिंदी वालों को भी मैं दिखा दूंगी, फिर भी यहाँ पे मैं समझा रही हूँ साथ में हिंदी टर्म्स, कि जो उत्तल लेंस है वो थिक रहता है, बीच में से मोटा रहता है, और उल्टा होता है कॉन्केव लेंस के साथ। कॉन्केव लेंस कैसा रहता है, थिन, पतला रहता है। ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस को मैग्नीफाइंग ग्लास भी बोलते हैं। ये देखिए सूरज की रोशनी वाला एग्जाम्पल जो मैंने समझाया था वही चीज़ इन्होंने बताई है यहाँ पे। अब एक चीज़ जो मैंने शुरू में समझाई वीडियो में, कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग। कन्वर्ज यानी कि एक पॉइंट पे मिलना, डाइवर्ज यानी कि अलग-अलग दिशा में फैलना, सिंपल। तो कॉन्वेक्स लेंस क्या है, कन्वर्ज करता है लाइट को। ये आपने यहाँ पे देखिए, इस वाली उसमें आपको दिख भी रहा होगा कि सारी लाइट रेज क्या है, एक पॉइंट पे आके यहाँ पे कन्वर्ज हो रही हैं, इसीलिए, ठीक है। और उल्टा किसके साथ है, उल्टा है कॉन्केव लेंस के साथ। कॉन्केव लेंस क्या करेगा, डाइवर्ज करेगा। देखिए यहाँ पे आप देख रहे होगे कि लाइट रे आई फिर ऐसे चली गई, ऐसे आई ऐसे चली गई, तो ये डाइवर्ज कर रहा है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो कॉन्वेक्स लेंस क्या है, कन्वर्जिंग लेंस है, और कॉन्केव कैसा है, डाइवर्जिंग है। एक बार हिंदी वाले बच्चों को मैं दिखा देती हूँ। हिंदी वाले बच्चे यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को देख सकते हैं। देखिए सामान्यतः उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस क्या होता है, उस पर पड़ने वाले जितने ही प्रकाश है उसको अभिसरित यानी कि कन्वर्ज कर देता है, अंदर की ओर मोड़ देता है। इसीलिए इसे कैसा बोलते हैं, अभिसारी लेंस यानी कि कन्वर्जिंग लेंस इंग्लिश में, और हिंदी में क्या बोलते हैं, अभिसारी लेंस भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं CTET में, अभिसारी लेंस किसे बोलते हैं, अपसारी लेंस किसे बोलते हैं, और अपसारी लेंस किसे बोलते हैं, अवतल लेंस को बोलते हैं, जो प्रकाश को क्या कर देता है, अपसरित यानी कि बाहर की ओर मोड़ देता है। समझ में आ गया इतना, ये हमने देख लिया है अच्छे से। नेक्स्ट अब हम टर्म देखते हैं। देखिए कुछ हम इनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखेंगे कि इमेज फॉर्मेशन कैसा होता है, उसको हम यहाँ पे समझ लेते हैं। देखिए एक चीज़ मैं आपको समझा देती हूँ, जब हमने अभी मिरर की बात पढ़ी थी तो जो कॉन्केव मिरर इमेज बनाएगा, ध्यान से सुनो, जो अवतल दर्पण जैसी इमेज बनाएगा ऐसा काम कॉन्वेक्स लेंस करता है, ठीक है। और जैसी इमेज कॉन्केव, मैं एक शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे लिख देती हूँ। देखिए कॉन्केव अगर मिरर की बात करें, सी एम कॉन्केव मिरर, तो ऐसा काम सी कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स लेंस करेगा, बिल्कुल सेम काम होगा इनका। और जैसा काम कॉन्वेक्स मिरर करेगा ऐसा काम कौन करेगा, कॉन्केव लेंस करेगा। ये बात समझ में आई इनकी इमेज। अब इनकी एक बार करेक्टरिस्टिक्स हम देखते हैं। पुरानी वीडियो के अंदर हम समझ चुके हैं कि कॉन्केव मिरर कैसी इमेज बनाता है और कॉन्वेक्स मिरर कैसी बनाता है। अब देखिए यहाँ पे अगर बात करें हम उत्तल लेंस की यानी कि कॉन्वेक्स लेंस की, कॉन्वेक्स, तो ये किसकी प्रॉपर्टी होगी, जैसा कॉन्केव मिरर बनाएगा। तो कैसी चीज़ें बनाता है, उत्तल लेंस वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब बनाता है, रियल और इन्वर्टेड। कैसा बनेगा, रियल एंड इन्वर्टेड। लेकिन जब ऑब्जेक्ट हम कॉन्वेक्स लेंस के बहुत ज़्यादा पास में ले आएंगे तो इमेज कैसी हो जाएगी, वी यानी वर्चुअल हो जाएगी, इरेक्ट हो जाएगी और मैग्नीफाइड, बड़ी हो जाएगी। तभी तो कॉन्वेक्स लेंस को मैग्नीफाइंग लेंस भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि वो इमेज को बड़ा कर देता है। जो ये पांचों प्रॉपर्टीज आपने पढ़ी, ऐसी सेम प्रॉपर्टी किसकी होती है, कॉन्केव मिरर की होती हैं। समझ गए यहाँ से। दूसरी बात, जो अवतल लेंस है यानी कि कॉन्केव लेंस है वो कैसी इमेज बनाता है? वो बनाएगा सीधा यानी कि इरेक्ट बनेगी, आभासी वर्चुअल और छोटी बनेगी यानी कि स्मॉल इन साइज बनेगी। और ऐसा मिरर में कौन बनाएगा? ऐसा मिरर में कॉन्वेक्स मिरर ऐसी इमेज बनाएगा। तो यहाँ से ये दोनों कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए। पेपर में CTET में यही पूछेंगे कि कौन सी इमेज कौन कैसी इमेज बनाता है, तो ये आपको अच्छे से आ जाना चाहिए। एक बार इंग्लिश वाले बच्चे भी यहाँ से देख लें। A convex lens can form real inverted. जब ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा पास हो तो कैसी इमेज हो जाती है? वर्चुअल, इरेक्ट और मैग्नीफाइड हो जाती है, इसीलिए मैग्नीफाइंग ग्लास में यूज होता है। और कॉन्केव लेंस कैसी बनाता है? वी ई एस यानी वर्चुअल, इरेक्ट और स्मॉल इन साइज। ठीक है, इतना आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसीलिए मैग्नीफाइंग ग्लास के अंदर कौन सा वाला लेंस रहता है? कॉन्वेक्स लेंस यूज होता है। ठीक है, ये हमने यहाँ पे देख लिया। अब हम बात करते हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट। एक यहाँ पे एक टॉपिक और है डिस्पर्जन। डिस्पर्जन मतलब क्या होता है? जब सफ़ेद light, white light seven colours में ब्रेक हो जाती है तो उसे बोलते हैं डिस्पर्जन। सेवन कलर्स कौन कौन से होते हैं? आपने देखा होगा रेनबो जब बनता है तो क्या बनता है? विबग्योर। कौन कौन से कलर रहता है? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Hindi में आप कलर्स देखो यहाँ पे कौन कौन से हैं? लाल, नारंगी यानी ऑरेंजिश, पीला, हरा, नीला, जामुनी तथा बैंगनी। तो ये विबग्योर इंग्लिश वाले बच्चों को याद करने का और हिंदी वाले इसे अच्छे से याद कर लें कौन कौन से कलर्स हैं। तो ये ही फिनोमिना क्या है, जब भी कभी लाइट किसी प्रिज्म या आपने देखा होगा किसी प्रिज्म से पास होती है तो वाइट लाइट गई और वो कितने कलर्स में टूट जाएगी? सात कलर्स में टूटेगी। ये सात कलर्स क्या हैं जो अभी हमने डिस्कस करे। ठीक है, तो वाइट लाइट कितने कलर से मिलके बनी होती है? सात कलर से मिलके बनी होती है। एक यहाँ पे एक्टिविटी इन्होंने दी है यहाँ पे जब आप कभी सीडी को देखते होंगे तो आपने सीडी को भी देखा होगा, अगर आप सूरज की रोशनी में लेके जाएंगे और घुमाएंगे तो आपको ऐसे अलग-अलग सातों कलर दिखाई देंगे। ठीक है, न्यूटन डिस्क भी बोलते हैं इसको। यहाँ पर अभी मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए एक एक्टिविटी है जहाँ पे इन्होंने इस चीज़ को अच्छे से समझा रखा है। ये देखिए न्यूटन की डिस्क किसे बोलते हैं? आप मान लीजिए आपने एक इस तरीके से गोल, गोल सीडी लिया कुछ और उस पर सातों कलर बनाए। जब आप इस डिस्क को बहुत तेज़ी से घुमाओगे ना तो ये सफ़ेद हो जाएगी। ठीक है, तो इसी को क्या बोलते हैं? न्यूटन डिस्क नाम दे दिया है। यानी कि सातों कलर मिलके इन्होंने जब इन्हें तेज स्पीड में घुमाया तो क्या बन गया? वाइट कलर बन गया। ठीक है, तो बस इसमें यही चीज़ है और कुछ नहीं है इस चैप्टर के अंदर। हमने सारी चीज़ें देख ली, इंद्रधनुष वगैरह के बारे में कौन से कलर होते हैं, क्या है। देखिए एक कॉन्सेप्ट और थोड़ा सा समझ लेते हैं कि रेनबो हमें दिखाई क्यों देता है, इसे मैं थोड़ा सा समझा देती हूँ। बाकी ये रिफ-, रिफ्लेक्शन का कॉन्सेप्ट है जो आपको नेक्स्ट क्लास में पता चलेगा। सिंपल लैंग्वेज में बता देती हूँ। जब कभी मान लीजिए सन है, आपने देखा होगा जब बारिश होती है तभी हमें रेनबो दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि तब एटमॉस्फेयर में वाटर ड्रॉपलेट्स बढ़ जाते हैं, वाटर वेपर की क्वांटिटी बढ़ जाती है वाटर ड्रॉपलेट्स। और ये वाटर ड्रॉपलेट किसकी तरह एक्ट करते हैं? प्रिज्म की तरह। और आपने अभी देखा कि प्रिज्म से अगर वाइट लाइट पास करेगी तो वो कितने कलर्स में डिवाइड हो जाएगी? सेवन कलर्स में। तो जब सन रे इनसे पास होती है तो ये क्या कर देते हैं, इन्हें सेवन कलर्स में डिवाइड कर देते हैं और इसीलिए हमें क्या दिखाई देता है? रेनबो दिखाई देता है। एक बात ये याद रखनी है आपको। दूसरी बात क्या याद रखनी है, यहाँ पे एक चीज़ है कि रेनबो और सन हमेशा क्या होंगे? ऑपोजिट डायरेक्शन में होंगे। एक चीज़ यहाँ पे दी है, आप रेनबो को तभी देख पाएंगे जब आपका बैक किधर होगा? सन की साइड होगा, ठीक है। और प्रिज्म क्या करता है? वाइट लाइट को कितने कलर्स में बांट देगा? सेवन कलर्स के अंदर। अब इस चैप्टर में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको नहीं पता हो। अगर कोई भी आपका डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you everyone.